Hey friends, welcome to Wi-Fi Study, Changing the Way of Learning, this is Muskan and today I am presenting Clarity Session No.1 जहां पर आपको Clarity मिलेगी आपके माइड में, क्योंकि जिस तरह साफ सुत्रा पानी, स्वच पानी, किसी भी चीज की शैडो है आपने सामने बिलकुल स्पश रूप से दिखा सकता है, उसी तरह कि इससे एक क्लियर मन, Clarity से भरा हुआ दिमाग हर चीज को साफ स्पश शब्दों में दिखा सकता है, लाइफ में Clarity बहुत जरूरी है और ये Session आपकी लाइफ को बदल कर रख देगा, that is a shorty from myself, So, आईए बढ़ते हैं, आज के इस powerful session की तरफ, So, are you ready? Here we go, सबसे पहला question और सबसे ज़्यादा important question और सबसे ज़्यादा crucial question आज के time का, जिसको कोई भी, कहीं भी, किसी भी institution में नहीं बता रहा है, that is who are you, who are we, कौन है हम, क्या है हमारा existence, इतने इस पूरी काइनात में, पूरी universe में एक planet है, और उस planet पर हम survive कर रहे हैं, क्यों हम survive करें, क्या reason है इसका, आज की life में दोस्तों हम भागते जा रहे हैं, भागते जा रहे हैं, लेकिन pause करिए खुद को, क्योंकि छोटी-छोटी चीज़ें हमें मायूस कर जाते हैं, छोटी-छोटी चीज़ें खुशी दे जाते हैं, हमारी stability खो चुकी है, एक तरफ आप वो इनसान है, जो पूरी द दुख सहन ही कर सकते हैं, या वो powerful supreme power हो, जो इस पूरी काइनात को अपने अंदर संजोए हुए हैं, इस छोटी सी वीडियो में आपको आपके सारे अंसर मेलेंगे, so here we go, so let me introduce yourself, are you a doctor, engineer, lawyer, builder, banker, accountant, mechanic, artist, teacher, watchman, what you are, no my dear friends, they are the only titles you have, okay, यह जनम के साथ titles नहीं मिले, यह सिर्फ recognition है आपके साथ, you are not that, क्या हो आप सीता गीता राम शाम, no, नहीं, बलकुल भी नहीं, suppose कि जी आप डूब रहे हो, या किसी पहाड़ी से गिर रहे हो, आपके पास सिर्फ वो last moment है, अपने आपको बचाने का, क्या बोलोगे आप, मैं एक doctor हूँ, मुझे बचाओ मैं एक I.S. officer हूँ, मुझे बचाओ, no, not at all, क्या बोलोगे, मैं यह हूँ, मेरा नाम यह है, please मुझे बचाओ, शाम को बचाओ, एहमद को बचाओ, नहीं, नहीं, क्या बोलते हैं हम, हमें बचाओ, मुझे बचाओ, वो एक शाब्द होता है, किसको बचाने की बात हो रही ह है हूँ, अगर हम यह बोडी हैं, तो यह बोडी जनम से लेके अभी तक कितनी बदली है, कितने सारे इसमें changes आते हैं, अगर हम यह बोडी है, यह face हमारा है, तो यह face बचपन से अपनी फोटो देखो, और अब देखो कितना change हुआ है, तो क्या यह हम है, और इसी face के अगर, सरजरी हो जाते हैं तो उस नए फेस को भी हम एकसेप्ट करते हैं क्योंकि हमने अपने आपको उसी रूप में देखा है यह हमारी पहचान नहीं है और ना ही हम बॉड़ी है अगर यह बॉड़ी होते तो देखें जब एक इनसान इस दुनिया से जाता है तो सारे फीचर्स उस क्या इसा होता है जो इसके इंदर से चला गया और उसी इंसान को जिसको हम अपने रिलेटिव मानते हैं उसको हम बैड पर तक नहीं लेटाते हैं उसको जमीन पर लेटाया जाता है मतलब कोई प्योर चीज थी सबसे प्योर चीज थी जो उस टाम नहीं है जिससे हमारा रिल यह सारी clarity को लाने के लिए सारी titles को जो हमारे उपर text लग चुके हैं उनको एक एक करके remove करना होगा so that you can recognize yourself what you are. so आईए चलते हैं जब हमारे पास कोई job है कोई recognition है आप कुछ भी job carry कर रहे हो कोई भी profession carry कर रहे हो that is not you leave that for some time उसको एक time के लिए छोड़ दीजिये भूल जाए कि that is you okay क्योंकि देखें खुश तो वो भी नहीं है depression में वो भी जाता है और भागने की होड उसमें भी लगे हु not you फिर बढ़िये अपनी student life की तरफ बढ़ते हैं college life की तरफ बढ़ते हैं जहां पर हमें अलग-अलग streams में ले जाया जाता है अलग-अलग degrees में ले जाया जाता है उन टेक्स को भी छोड़ दीजिये आप क्योंकि education का मतलब सिर्फ degree लेना नहीं किसी job को लेना नहीं खुद के level को खुद को समझना है real education so इस age से back to back चलिए पीछे की तरफ चलिए अपने job के recognition को छोड़ा है अपने अपनी student life की degrees को जो आपके groups थे सब को छोड़ दिया है filtration हो रहा है आपके mind का back to back be with me एक मिनट के लिए एक second के लिए मत छोड़िये अभी बिल्कुल अपने mind में ये process को वापिस करते चलिए अब बढ़ जाए अपनी तीनेज की तरफ जहां पर एक छोटी सी चीज आपको इतना खुश कर जाती है और ना मिले तो आप डिप्रेशन में चले जाते हो ऐसी ऐसी एपस है ब्ल्यू एल्स जैसी एप है जो आज के टाइम में जो आज के टाइम में टीनेजर्स को सुसाइट करने पर मजबूर कर रही हैं so that is not you आपको यहां पर अलग-अलग परसेंटेज के लिए अलग-अलग कमपारिजन हुए उसने इतने ले लिए तुम्हें भी लेने पड़ेंगे तुम्हें भी यह मैनत करनी है no that is not you education का मतलब हमें यहां खुद को स लेसंस को आफ वहां पर सीख रहे हो लाइफ की बारीखियों को so वहां पर से भी वापिस आना है back to back जाना है so यहां से भी बढ़ेंगे अब हम अपने childhood age की तरफ जहां पर कुछ बोज देखे कम हो चुका है life में वो खुशी आ चुकी है वो मुस्कान आ चुकी है और जहां हम खुद को enjoy कर रहे हैं क्योंकि देखे discrimination तो यहां भी सिखाया गया हम पर tax तो यहां भी लगाए गया लेकिन फिर भी कुछ अलबेले से हैं हम कुछ मान लेते हैं कुछ पीछे छोड़ देते हैं ऐसे हम यहां पर अपने childhood में हो आपको imagine करना है अपने childhood में जाना है हाला कि सिखाया गया यहां पर भी उससे बात मत करो आपको यहां पर भी इस age में भी काफी सारी titles मिल चुके हैं कि आप इस religion से belong करते हो आप इस class से belong करते हो आप इस समुदाय से belong करते हो आपको उससे बात नहीं करनी no, सब titles को छोड़ दो बिलकुल अपने आपको neutral कर दो तब भी अपने करीब जा पाओगे तब भी पहचान पाओगे क्या है हम सो यहां पर से भी हमें यहां पर भी नहीं ठहरना है तब भी actually clarity मिलेगी सो लिव ओल दे टाइटल्स यहां पर भी जो हैं ना आपके पास कोई religion हैं ना आपके पास कोई titles हैं ना आपके पास सब भी किसी तरे क का boys girls any discrimination you have right now you are neutral you are the human being you are carrying the biggest title that is humanity you are a human being so we are the human being लेकिन दिमाग में एक जद्दो जहत भी है एक struggle अब भी है क्या either we are good either we are bad क्या हम अच्छे हैं या हम बहुत बुरे हैं friends हमारे पास 50% है इन दोनों चीजों का वो बुराई भी हमारे अंदर है वो अच्छाई भी हमारे अंदर है आपने सुनी होगे कानी सब की कोई ना कोई होती है नानी वो सुना ही देती है क्या कि हमारे अंदर दो शेर तौ आज़ा होगे , so it's our time , ग्रिणा को क्रोध को बहुद टाइम दे दिया हमने , लेकिन अपनी अच्छाई को हमने आगे लाना है , अपनी हुममेंटी को हमने आगे लाना है , उस इश्वर को उस अल्ला को हमने आगे लाना है , everything is within you guys so it's a war between you and you it's a war between me and me no war with anyone else आपने सुना होगा कबीर दास जी से भी क्या कहा है इन महापुर्शों ने सब लिख दिया है क्या कि बुरा जो देखन मैं गया बुरा ना मिलिया कोई जो मन देखा अपना मुझसे बुरा ना कोई कि देखें माइंड है जो किसी सामने वाले परसन को बुरा बना रहा है किसी सामने वाले परसन को अच्छा बना रहा है लेकिन अगर किसी परसन की आदाश चली जाते तो देखें उसके लिए साब नूट्रल हो जाता है सो इम माइंड का गेम है, समझे इस गेम को हमें अपनी अच्छाईयों को लाना है, अपनी बुराई पर जीतना है, ये हमारे जीवन की सबसे बड़ी जीत है, So then you will be super hero, super heroine of your life, आपने सुना होगा, जो भी हमारे character होते हैं, he-man, batman, superman, man है सब की last में, man ही है जो क्या है, powerful है, कोई भी, कोई भी सक्षियत आई है friend हमारे यहाँ पे, चाहे वो स्वामी विवेकानन जी हो, या गोतम बुधा हो, सब भी मानो शरीर में आए हैं, और किसी न इसा नहीं किया, कि स्टार्टिंग की लाइफ में उन्होंने बड़े-बड़े चमतकार करने शुरू कर दिये, या वो कुछ अलग सी पावर्स लेके आए थे, नो, सारा स्ट्रोगल वही किया, जो हम कर रहे हैं, और आज भी ये गोतम बुधा, आज भी वो सारे सूपर पर है, everything is within you, you are the creator of yourself, जब सब कुछ हमारे अंदर है, वो बनाने वाला हमारे अंदर है, तो बाकी सब बच क्या गया, तो यहां पर सब ने यही बात रिपीट की, सेम बात रिपीट की, ओके, देखे, एक बड़ी अची कोट दी है, कबीर दास जी ने दी है, क्या बोला है उन्ह जगनाभी कुंडल बसे, इम्रग ढूंडे बनमाई, ऐसे घटगट ब्रह्म है, दुनिया जानत नाए, कि जिस तरीके से एक हीरन की नाभी में, वो जो कस्तूरी बसती है, और वो पूरे जंगल में उसको ढूंडता है, उसकी खुश्बू के लिए कि कहां है, कहां है, अगर आज आप मुझे देख पा रहे हो, मतलब जो भी इस वीडियो को देख पा रहा है, वो आपकी वज़े से, अगर आप सुन नहीं सकते, आप मेरी आवाज कैसे सुन सकते, अगर आप देखनी सकते, तो यह वीडियो कैसे देख सकते, सो सब कुश आपकी अंदर है, everything is within you जरूरत है जानने की पता है आप सब को अल्रेडी पता है लेकिन समय समय पर हमें क्या चाहिए उसको कोई याद दिलाने वाला चाहिए आए मिलते हैं अब आप से ये है आप ये हो आप आप वो नहीं हो जो एक तिनके से तूट जाओ आप वो बच्चे हो वो जिद्धी बच्चे हो वो नटकट बच्चे हो जिसे पूरी दुनिया की फिकर नहीं है जब वो हसता है तो वो ऐसे हसता है अलहड हो के हसता है जब वो पूरी रोता है पूरी पड़ोस को पता लग जाता है कि हाँ वो रो रहा है और उसको किसी की शरम नहीं है उसको किसी का असर नहीं है वो बेपरवासा लापरवासा खोया सा अलमस्त सा वो बच्चा आपके अंदर आज भी है शरीर से बड़े हुए हो लेकिन वो सारी चीजे आज भी आपकी अंदर है So that is you पहचानिये इसको और enjoy कीजे इस life को अपने आपको पहचानिये उस अपनी मासूमियत को मत खोने दीजे ये दुनिया आपको भगाएगी पर भागे मत हाँ अपने करम को पूरी शिद्दत से कीजे लेकिन अपने आपको खोए बिना So be yourself और जो भी आपका काम है उसे पूरी शिद्दत से करो चाहिए आपका काम कोई भी है दूसरे के काम को ये मत देखो कि उसका काम बड़ा है क्योंकि इस काइनात ने आपको ही वो responsibility दी है So be grateful in your own way So friends हम देखे positivity को मानने वाले भी बहुत लोग है और negativity को भी लेकिन हमें क्या करना है हमें इस positivity को फैलाना है इस रोशनी को फैलाना है इसलिए आप कम से कम दो इंसानों के साथ ये वीडियो शेयर करें ताकि उनकी लाइफ में भी actual मुसकान आए clarity आए चीजों को समझने का नजरिया आए आज की चीजों में फाल्तू चीज़े बहुत जल्दी वाइरल हो जाते है तो हमें भी ये दिखाना चाहेगी positivity को मानने वाले भी लोग कम नहीं है हमें इस प्रकाश को फैलाना है और अपने से छोटों को भी इस वीडियो को दिखाए ताकि उनके अंदर जो संसकार है वो फैले आप शेयर करें वो माने ना माने अलग बात है लेकिन आप भी ना बताओ ये तो गलत बात है तो फ्रेंड्स ये तो सिर्फ शुरुआत है अबी तो पूरी की फूरी स्टोरी बाकी है क्लारिटी के बहुत सारे सेशन्स बाकी है आपका लेवल धीरे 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 बहुत उपर तक जाएगा आप खुद इतना मोटिवेट रेनल स्टार्ट कर दोगे कि आप दूसरों को मोटिवेट करोगे हमें दिखाना है कि ये पॉजटिविटी अब रुखने वाले नहीं है मैंने तो ये अपने आप से वादा कर लिया कि मैं ना खुद अभी किसी चीज से मायूस होने वाली और जितने भी लोगों को जानती हूँ मैं जो भी मेरे टश में आएगा सब को मैं डिप्रेशन से निकालूंगे तो अपने चैनल को लाइक, शियर, सब्सक्राइब करना न भूले टेक कियर, बी बोल, बी स्ट्रॉंग, स्टे पोजिटिव, हवे नाइस टे आहेड, बाबाई